Let's do question number 7th of exercise 3B that is whole number. Question number 7th is complete. Each one of the following magic square by supplying the missing numbers. हमें हर एक magic square को fill करना है जो भी missing numbers है. तो first part करते हैं जब भी हमें missing numbers निकालने होते हमेशा ध्यान रखिए कि कोई भी number diagonally लिखा हो या आपका row wise लिखा हो या column wise लिखा हो ये column होता है ये row होती है ये diagonal होता है ऐसे और ऐसे cross जो बनता है राइट ये जो भी जिस भी form में number दे रखे हो answer उसका same आएगा आड़ करके प्लस 8 करते हूँ जो भी answer आएगा वही मेरा यहां तीनों को add करके आएगा इन values को add करके आएगा रोज वाली values को add करके आएगा सारी रोज की values अब कैसे करेंगे चलिए देखते हैं first part कैसे करेंगे चलिए देखते हैं first part अब हमें diagonally अगर देखें तो ये तीन numbers दिये हैं तो इनको add करके देख लेते हैं कितना आ रहा है 8 plus 5 plus 2 that is 8 plus 5 is 13 13 plus 2 is 15 आ रहा है तो इसका मतलब 2 plus 9 plus dash करके भी 15 आना चाहिए तो मैंने 2 plus 9 किया तो मुझे पता चला ये 11 है 15 नहीं आ रहा है तो 15 बनाने के लिए इस पूरी line को 15 बनाने के लिए अगर मैं 4 add कर दूं इसमें अगर मैं 4 add कर दूं तो ये मेरा 15 आ जाएगा तो that means मुझे ये वाली place पता चल गई 4 है तो मैंन इसमें 4 लिख दिया अब देखिए अब अगर आप देखेंगे तो ये जो पूरी line है और ये line है ये हमारी fill हो सकती है कैसे fill होईगी देखिए 8 plus 4 किया 8 plus 4 किया तो ये आता है 12 और हमारा कितना बनना था 15 तो that means अगर मैं इसमें 3 add कर दूं तो 15 बन जाएगा तो यहां पे 3 इसी तरीके से अगर मैं 4 plus 9, 5 देखूं, 4 plus 5 देखूं तो ये कितना आगया, 9, 9 में 15 add करने के लिए मुझे कितना करना पड़ेगा, 6 add करना पड़ेगा 15 बनाने के लिए, तो that means यहां आगया हमारा 6, अब इसी तरीके से अगर आप देखें, 8 plus 6 कितना होता है, 8 plus 6 होता है हम हमारा 14 और 15 बनाने के लिए 1 आड़ करना पड़ेगा तो 15 आजाएगा तो हमारा यहां आगया 1 और इसी तरीके से अब हमारा या तो आप इसे ऐसे आड़ कर लीजे तब भी सेम आएगा यहां ऐसे आड़ कर लीजे तब भी वाल्यू सेम आएगा तो हमने 3 प्लस 5 किया तो हमा करती हूं तो six plus two भी eight आया और eight में seven add करूंगे तो fifteen that means हमारा answer correct है तो हमने यहां पर क्या लिख दिया seven तो यह हमारी values हो गई है next अब देखिए इसमें diagonally दे रखी है एक value और ऐसी दे रखी है लेकिन diagonally तीनों value दे रखी है तो add करके निकाल लेते हैं कि हमारी value कितनी आनी ची sixteen plus ten plus four तो यह आ गया twenty six plus four is thirty total thirty आना चीए तो अब हमने देखा sixteen plus two sixteen plus two हमारा आ रहा है eighteen eighteen में अगर मैं twelve add कर दूं तो हमारा आ जाएगा thirty तो यहां पर आ गया हमारा twelve अब हमारी को कौन सी values पता चल गए हैं यह twelve और ten और यह twelve and four यह और यह निकाल लेंगे तो हमने निकाला हमने निकाला twelve plus ten हुआ तो हमारा आया twenty two Ecuador twenty two में eight add कर देंगे तो thirty आ जाएगा इसी तरहीव से twelve plus four हुआ हमारा sixteen और उसमें hundred और मैं fourteen add कर देंगे तो भी हमारा 30 आ जाएगा तो 8 और 14 हो गई हमारी values तो हमने यहां लिख दिया 8 और यहां लिख दिया 14 रैट अब हमारी दो और values भची हैं चाहे आप इसको ऐसे करके निकाले या ऐसे करके निकाले answer same ही आएगा इसी तरीके से चाहे है आप इसको यहां से आड करके निकाले या इन दोनों को आड करके निकाले आंसर सेम ही आएगा इसी तरीके से 16 प्लस 8 आड किया तो हमारा आया 24, 24 में 6 आड कर देंगे तो 30 आजाएगा और इसी तरीके से 8 प्लस 4 किया तो हमारा आया 12 12 में 18 एड़ कर देंगे तो हमारा 30 आजाएगा तो हमारा 6 और 18 करना है यहां पर कितना आगे 24 में हमने 6 एड़ किया था और 8 और 4 में हमने 18 एड़ किया था तो यह आगया हमारा answer let's do third part now अब देखिए third part में हम अगर देखें तो पूरा या तो diagonal या हमें कोई column या row चाहिए तो हमें यह देखिए यह diagonal पूरा दे रखा है तो हम इसे ही add कर देंगे third part तो हमने add किया 2 प्लस 12 प्लस 7 प्लस 17 तो यह कितना हा रहा है हमारा 2 प्लस 2 is 4 4 प्लस 14 is 18 8 1 carry and 3 38 अरण चीए सारा total अब आप देखें कौन सी चीज 3 values वाली दीवी है तो अगर आप देखेंगे यह 3 values देखें तो इसका हमें यह निकालना है तो हमने किया 2 प्लस 15 प्लस 16 प्लस इकूल्स तो कितना आएगा हमारा यह देखें 5 प्लस 2 is 7 7 प्लस 6 is 13 carry 1 33 आगया 33 में अगर मैं 5 एड कर दूंगी तो मेरा कितना आजाएगा 38 यहां 5 लिख दिया राइट अब देखेंगे यह 3 values हो रही है तो इसका मतलब हमें यह पता चल जाएगा तो हमने किया 17 प्लस 10 प्लस 5 तो यह कितना आगया 7 प्लस 5 is 12 carry 1 3 32 32 में अगर 6 एड किया तो हमारा 38 आ रहा है तो हमने वही 6 लिख लिया तो यहां पे 6 आ गया अब देखें यह 3 values हो रही है तो that means हमें यह mid value पता चल जाएगी तो हमने किया 9 प्लस 12 प्लस 6 equals 2 अब कैसे करेंगे 9 प्लस 2 is 11 11 प्लस 6 is 17 carry 1 and 2 27 में हम 38 बनाने के लिए इसको 11 आड कर देंगे तो हमारा 38 आ जाएगा तो हमारी इसका मतलब यह value आ गई 11 अब देखें अब कौन सी value निकाल सकते हैं 2, 9 and 14 दे रखा है यह value निकाल सकते हैं तो हमने निकाला 2 प्लस 9 प्लस 14 तो यह कितना आ गया 9 प्लस 2 is 11 11 प्लस 4 is 15 carry 1 25 25 में अगर मैं 13 आड करूं तो मेरा 38 आ जाएगा तो यह आ गया हमारा 13 अब हमें इस line में पता चल जाएगा कि क्या आएगा तो हमारा आया 13 प्लस 7 प्लस 10 तो यह आया हमारा 30 टोटल 30 में 8 आड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 38 तो हमारा 8 आ गया अब देखिए अब आप इन तीन दोनों कॉलम्स को आड करेंगे तो हमारी यह दो वैल्यूज आ जाएगी तो हमने किया 15 प्लस 12 प्लस 8 इकोल्स टू कितना आया 35 35 में 3 आड करेंगे तो हमारा 38 आ रहा है इसी तरीके से 16 प्लस 11 प्लस 7 में देखिए 16 प्लस 6 प्लस 1 इस 7 7 प्लस 7 इस 14 carry 1 3 34 में हमने 4 आड किया तो 38 आ गया तो that means 3 और 4 करना है तो 3 कहां आया था 15 प्लस 12 वाले में तो यहां 3 और यहां 4 इस दा आंसर लास्ट पार्ट करते हैं लास्ट पार्ट में देखिए लास्ट पार्ट में यह डाइगनल ही दे रखा है तो हम इसे ही आड कर लेंगे 9 प्लस 9 इस 18 18 प्लस 8 इस 26 2 carry 46 हो गया तो that means हमें पता चल गया total कितना आ रहा है 46 तो अब हमारी 3 values इसमें है और इसमें है तो दोनों की values निकाल लेंगे तो 18 प्लस 17 प्लस 4 कितना आया है यह हमारा 8 प्लस 7 इस 15 15 प्लस 4 इस 19 carry 1 39 अब 39 में 7 एड करेंगे तो 46 आ जाएगा तो हमारा यह आ गया 7 इसी तरीके से 4 प्लस 11 प्लस 16 किया तो कितना आया 6 प्लस 1 इस 7 7 प्लस 4 इस 11 carry 1 and 3 31 में हम 15 आड करेंगे तो हमारा 46 आ जाएगा तो यहां आ गया हमारा 15 अब हमारा कौन सा देख सकते हैं देखिए अब हम यह वाली value निकाल सकते हैं और फिर यह वाली value निकाल सकते हैं तो हमने किया 15 प्लस 10 प्लस 9 हमारा आया 5 प्लस 9 इस 14 carry 1 34 34 में हमने 12 आड किया तो हमारा आ गया 46 तो यह आ गया हमारा 12 अब हम 7 प्लस 12 प्लस 19 करते हैं तो कितना आ रहा है 9 प्लस 2 इस 9 प्लस 2 इस 11 11 प्लस 7 इस 18 18 carry 1 38 हो गया 38 में मैं 8 आड कर दूं तो 46 आ जाएगा तो हमारा यहां कितना आ गया 8 आ गया अब हम कौन सी वैल्यू निकाल सकते हैं यह वाली निकाल सकते हैं राइट और यह वाली निकाल सकते हैं तो हमने निकाला 8 प्लस 14 प्लस 11 कितना आया 8 प्लस 4 इस 12 13 carry 1 33 33 में मैं 13 आड कर दूं तो 46 आ जाएगा तो यह आ गया 13 इसी तरीके से अगर मैं 18 प्लस 13 प्लस 9 मैं यह वाला कर रही हूं पहले इसको आड करके यह निकालूंगी और फिर यह आड करके यह तो यह है हमारा 8 प्लस 3 इस 11 11 प्लस 9 इस 22 carry 40 40 में मैं 6 आड कर दूं तो 46 आ जाएगा तो पहला हो गया 6 और next आ गया 17 प्लस 14 प्लस 10 करते हैं तो यह कितना आता है 7 प्लस 4 इस 11 carry 1 41 41 में 5 आड करेंगे तो 46 आ जाएगा तो मैंने यहां लिख दिया 5 यह आ गया हमारा answer